नमस्कार, स्पाइस बॉक्स में आपका स्वागत है, आज हम बनाएंगे स्प्राउट्स कट्लेट, देखें इसकी सामकरी, चाट मसाला, जीरा पाउडर, चावल का अटा, नमक, लाल मिर्च पाउडर, हरा धनिया, अंकुरित मूंग, अंकुरित चने, मटर और इन तीन का मिक मिक्शर, अब इसे बनाने की विदी देखें, थोड़ा तेल डालेंगे पैन में, गैस जलाएंगे, तब तक हम इसकी दूसरी तयारी करेंगे, एक पाउल लेंगे, इसमें हम तीनों आनाजों का अंकुरित मिक्शर करेंगे, इसमें थोड़ा चावल का आठा डालेंगे, अब डालेंगे जीरा पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा नमक, अब डालेंगे हरा धनिया, खोड़ा पानी डालेंगे, इसे हम इस तरह मिक्स करेंगे, एक बार हम गैस कम करेंगे, हम इस तरह से कटलेट बनाएंगे, एक बार जब ये कटलेट तयार हों, तो हम इसे तेल में डालेंगे, और फ्राई करेंगे, एक बार जब ये फ्राई हो जाएं, हम इसे पल्टेंगे, जब ये इस तरह ब्राउन कलर हो जाएं, तो हम एक दूसरी प्लेट में शिफ्ट करेंगे, गैस बंद करेंगे, हम इसे लेंगे और पेपर टिशू में रखेंगे एक्स्ट्रा तेल हटाएंगे इसे सर्विंग प्लेट में रखेंगे थोड़ा सॉस भी रखेंगे सॉस के साथ यह अच्छा लगता है टोमेटो सॉस रखेंगे कर्मा गरम अंकुरित कटलेट तयार है यह बहुत ही पॉस्टिक है इसे आप बच्चों को भी दे सकते हैं या आप नाश्टे में भी खा सकते हैं खाएं, खिलाएं, खुश रहें